किसे हुआ आप सब लोग आई होब यू ओल और फान मैं इस गूपालेशी सांग्या एंड वेलकम सुन सरस्वती गूप ओफ इंस्टिट्यूट बच्चो अगले वीडियो लेक्चर में मैंने आपको रिविजन करवाया था रिविजन में मैंने आपको क्या करवाया था रिविजन में स्वार सिखे थे हमने स्वार कितने होते है बच्चो येस स्वार 13 होते है राइट तो बच्चो स्वार में हमने सारे के सारे स्वार एक लिक्चर में हमने फिर से रिवाइज कर लिये थे तो बच्चो अब स्वार त कहां तक को के वियंचन आने वाले हैं को से लेकर न तक के वियंचन आने वाले हैं उसमें आपको कुन-कुन से वियंचन आने वाले हैं ये तो पता चल गया तो बच्चों उसको फिर से हम रिवाइस करेंगे मैंने आपको वियंचन तो सारे के सारे एक्स्प्लाइन कर दिये है वीडियो लेक्चर में तो अब मैं आपको फिर से को से लेकर यहां तक के कुल दस जनों को आज फिर से अरिवाइस करवाऊंगी यहां पर आपको एक चार्ट दिखाई दे रहा है बच्चो राइट आप एक बार पूरा का पूरा चार्ट देखलो अच्छे से राइट यह चा यह तक का यह तक के सारे के सारे वेंचन दिखाता है राइट बच्चो तो वेंचन का चार्ट आपने देख लिया यह इस चार्ट में से आपको सारे के सारे वेंचन दिखाई दे रहे हैं पर बच्चो हमें कितना करना है यह हमें सिर्फ अंग तक ही करना है मतलब कि यह जो स सुरुवायत करते हैं तो पहला हमारे वेंजन कोंचा है बचो यहां पर आप चार्ट में देखते रहे नहां मैंने जब आपको यह डीप में एक्स्प्लेंग किये थे तब एक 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 को वेंजन ने में तमने चीत्रस अथे बता डिया था राइट अवेपन हुँ तमने एक ए पहले एक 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 पोलिटो पछी तिया थी एक नानुकुडू राउंड अने पछी तिया थी आवी रितना आम अरले बनी जये चे आपड़ो को से कमल को से कमल को से कबुतर को से इस अक्सर से कोई भी वस्तु शुरू होती है तो वहां पर आपको टिक कर देना है को से शुरू होने वाले सब्द ढूंटे यह लिखा गया हो तो के करेंगे जहां पर कमल लिखा हो कबुतर लिखा हो पच्वा लिखा हो तो वहां पर आपको राइट कर देना है को से कमल समझाई कि बाड़को को के विरिते थाई छे राइट को आपने हजी एक वखट लखी इन जोई जोए एक उभली टो आची त्यांती एक आम राउंड बाड़को में तमारी बदी इसी डबल्यू जोए अमुक बाड़को ये बहुत शरस रिते बधाव्यंजन लखेला छे प आपड़े तीरे तीरे आपड़ा अक्सर मा पन थोड़ थोड़ो इंप्रोविम्मेंट करिए राइट जोज दमे बाराम वार घुट शो तो दमार अक्सर पन सुधर से राइट तो हवे आपड़े को लखीए पेल लाई कू फोली टो पच्छी तिया थी आमाटलू अने आई थी पच्छी आविरित लाइकम टर्न लही लेवानों छे राइट अडला बनी जासे को राइट अवे आपड़े को पच्छी सिखिए खा को पच्छी सुआवे खा बढको खा लखवा मा तमें बहुप भूल करी छे खा के विरित लखाई एको खत समझी लियो पेल इस ट्रेपने फोलो करवाना रेशे राइट तो इस ट्रेपने फोलो करशो तो तमने आसानी थी लखता आवड़ी जासे राइट खोल लखवा माटे पहला तमारे आविरित ना आकामू पो आविरित ना सी करवानों छे अन्दो बहु वड़ाक नथी लेवानों पच्छी ત્ંલુંદી ત્યા 13 થી આৌચ્ત્ઋ આમુક્વં લેવાનો' आवियर इतना उच्चु आयनू पाख्यो लई जावानू छे राइट एतना मुच्चु लई गया पजची ति एक नानो कडो अंधराम सी बनावानू छे औने एक उपुप लिटो औने पछी एक सीरो रेखा बाणको शीरो रेखा करवी कंपल सरी छे राइट तमे शीरो रेखा करता जी नथी। अमुक नी CW में जोयू के 0 रेखा नोती। तो बाड़को आपड़ हिंदी बणिये छी। तो 0 रेखा तो गरवी जोये ने। तो हवे बता CW में जेरे लखो त्यारे C 0 रेखा कर्शने। येस। तो आपड़े 0 रेखा के वाई छे आने। तो आपड या करवी बहुत जरूरी छे बढ़को तमे एक भूल करो छो इछे क्या जी अंदर नो जी वच्चे नो सी जो नानोकडु पाट छे ने एनने तमे अलग लखो छो तमे के विरिते लाइखु तु आविरिते आम तो बढ़को आ थड़ोक रोंग थेग्यो राइट आने आही आ बच्चे आइथे आपड़ाम चीरो रहा त्यारे आपनो ख व्यवस्तित बाईनो के वाई राइट ख समझाये गयो तो ख से खत ख से खत ख से खजूर ख से खरगोस ख से खटमल राइट बच्चों ख के बाद आता है गो गो भी बहुत इजी है राइट तो गोल लिखने के लिए पहले हमें को एसे एक लाइन बनानी है फिर यहां से एक सिरो रखा लगा देनी है पहले एक सराउंड इसकोंदर्ट मूड देना है फिर एक सिरो रखा लगा देनी है गो से गता गो से गता गो से गर्दन गो से गमला गोसे गता गोसे गमला गोसे गर्दन राइट तो बच्चो जो जो सब्द में बोल रही हूँ ना वो अच्छे से सुनना अच्छे से याद रखना ठीक है बच्चो यह वीडियो लेक्चर आपको एक बार में इसा लगे कि सारे वर्ड मिक्स हो रहे हैं तो दूसरी बार देख गोसे गर्दन गोसे गता गोसे गमला राइट बच्चो गोस समझ में आ गया अब को की बारी अब तक हमने तीन सिखले को खो गो फिरा ता है को को के विरित लखवानो अविरित नाड़ तो राउंड अंदर करवानो बच्छी तिया थी पाच्छ बिजो राउंड करवानो बच्छी तिया थी एका मूची लीटी करवानी राइट कोसे कोर्ण को के विरितना लाइक हो समझानू आमेरितना आम ऑने रितना आम बच्छी तिया थी आम कोसे कोरों खौसे करो, राइट, बच्चों कौन कौन से सब्धे सुरू होते हैं? कौन से कड़ी मतलब की ये वाली कड़ी, राइट बच्चों, आपको समझ में आ गया है कि कौन से खड़ी की बात कर रही हूँ मैं? कासे ख़डी कासे य ओंगवरता है यानिके आपने लाइन मां जेजे ये बदा लखा पड़े राइट तो अपड़े बाड़कों केवी इतना लागशू पहला आपड़े एक नानिकडी लाइन करेशू मुँआ ये थोड़ोग मोटा लाखी सरले तमने वज जाए और तमारे आपली मोटी लाइन करवानी ना थी पच्छी आई थी आवे रिद नाड़ दोसी और पच्छी प्यां थी नाम टर्न लाइले वानू और पच्छी आई एक डोट करी देवानू छे नानू कुडू तो बनी जासे आपड़ो एक स्पेसिल केरेक्टर मतलब क्या ना थी कोई सब्दा सरू थता ना थी पच्छी आवे छे बड़को चो अपड़े चो थिंग सूसू सब्दा सुरू साता था चो से जमाज चो से चपल चो से चमाज चो से चपल तो बच़ो आप चा लिखते हैं चा लिखने में भी बचव आपने मिश्टेक किये चा लिखते हो तो जases लगता हे पौल लिखा है पर बचचो चा में और पौल में तो बहुत सारा डिफरण्स है तो अच्छा तूसर में पहले हमें सिर्फ लाइन ही बनानी है फिर यहां से इसको यहां से इसको इसे मोड़के ऊपर ले जाना है फिर एक सिर्फ और एक डाल देनी है यह बनता है हमारा चोंग बच्चों किसी ने इसे कर दिया है तो यह गलत हुआ बच्चों तो अपने सही वाला देख लिया कि कैसे करते है फिर से करती हुए एक बार एक लाइन बनानी है आड़ी फिर यहां से इसको इसे मोड़के इसको इसे चोड़ देना है एक लाइन बना देनी है फिर इसको उपर इसे सिरो रिखा से ड़क देना है इसके उपर एक सिरो रिखा लगा देनी है तो चोंग से चमच चपल तो बच्चों यहां पर आप चार्ट तो देख रहे हो ना यह सारे के सारे वेंजन इसमें आ रहे है फिर बच्चों आता है चो चो से क्या सब्दी सुरू हो यह थे बच्चों चो से चत्ता चो से चत्री चो से चोड़ी चो से चोट चो से चत्ता मतलब के मत पुढ़ो पच्छी चो से चत्री चो से चोट चो से चोड़ी राइट तो अब च्चों लिखते है राइट बच्च चाह में बच्चो सबीन ऐसा ही लिखा था और क्या किया था चाह में यहां से इसे लिखके इसको ऐसे उपर ले जाना है बच्चो कोई-कोई बच्चे ऐसे कर देते हैं तो यह नहीं होता फिर इसको ऐसे उतना उचा लेते हैं तो यह तो कुछ समझने ही नहीं आता बच्चो जाना भी दिखाती हूँ लिखने के पैले यहां से इतना उपर लए गरें विह इनग तो ए Осबं धूर करने न दो को फिर आप इनी डॐाहु आपड़ा पिंगत शुरह रखावी निदही Миाज. तो आथे ग्यो छो, अजी एक वाखत जोईलियो, पेला आपड़े आवरी नाम सी कर सु, पच्छी आपड़े ते आथी ने आने अमुच्वा ले जा सु पाकुयो आनू, अने पच्छी आई थी अंदरे ग्राउंड ले ले सु, और आणे पच्छी आई आथी आपड़े राइट, छो के बाइट के आता है बच्छो, जो आता है, राइट, तो अब हम जो लिखेंगे, छो कैसा लिखते है बच्छो, पहले सिर्फ हम एक लाइन बनाने है, लाइन बनाने है, फिर यहां से इसको ऐसे मोड़ना है, यहां से इसको और एक लाइन बना देनी है, तो ब हें यहां से एक सीरो रहा है कर दो बन जाएगा जो जो से जले भी जो से जब जो से जड़ Bir셔야 जेक जो से में जो निफे ज़ेश्यों के बाद कने शबना आता है ये जाके बच जो आता है तो अब हम जो सिखेंगे है ना बच्च बिलकुल आसान है आप अच्छे से सिखोगे तो आपको अच्छे से आही जाएंगा इसमें कोई टंसल लने वाली बात ही नहीं है तो जो लिखने के लिए पहले हमें इतनी छोटी वाली लाइन बनानी है फिर यहां से आता सी फिर इसको ऐसे मोड़ना है फिर यहां से इसको छोटा राउंड लेके ऐसे कर देना है फिर यहां से इसको उपर खीचके एक लाइन बनानी है फिर सिरो रखा लगा देनी है तो जो बन गया बच्चो कैसे लिखना है फिर से देखलो यहां से इसको एसे लाइन बनानी है फिर आदासी फिर यहां से इसको थोड़ा मोड़ के अंदर लेना है फिर यहां से इसको एसे एक लाइन से चोड़ देना है फिर यहां से इसको एसे थोड़ा उपर ले जाना है और एक लाइन बना देनी है राइट फिर इसके उपर से रखा डाल देनी है बन जाएगा जो जो से जरुना जो से जरुना राइट बच्चो तुझा समझ में आ गया अब अब हमारे इस वीडियो लेक्चर के रिविजन का यह लास्ट अक्सर है अलक आपणै कवे छलू वेन जान छिखिए छुए अवे आपणै सपेशल करेक्टर सिख्वाना छिए बाडको तम्हे आमाने आमः जमाने आ सपेशल करेक्टर मां कोय तफावत चीना ठीरेवा देता इने बेने सम्टो सम् लखी नाखो छो पन नहीं बाड़को इविरित्ते ना छी आतो थडुक अलक रित्ना बने छे चो मारी साथे क्यों के विरित्तना लखो छो फिला आनू पाकलू आटलू लाम्बू करी देवानू पच्छी तियां थिये गाम लाइन बनावानी छे औने पच्छी तियां थियां एकदम उचो लिट्टो औने पच्छी शीरो रेखा बाड़को हवा तमने जो मा अन्ने आ स्पेसेल केरेक्टर मा काई तोफ़ावत समल्जमा आईगो येस तो आजय चे औने आ एक खास वहन अछे मटलबके आना थि कोई सब्दसरू था आधा नाथी तो आजय छे औने आ एक स्पेसेल केरेक्टर म beautiful अजय सब्द सरू थाई नई तो होवे आनो नानो तफावत्तमने समझवा मावीग्य बाड़को येस तो होवे आ तमारो आज नो वीडियो लेक्चर आया पूरो करीज केम के आपणे दस वेंजन से खीली था बाड़को और रिविजन करसो ने तम्मे येस अब था वेंजन ने तम् बूख मा लग जो कुटी कुटी ने अने पच्छी आना थी कया कया सब्द सरू थाई छे एपन तमारे समझवानू छे बाड़को के कथी कोलं कथी कमल कथी कभुतर कची कथी कच्छुआ आवी रितना चार बने छे सब्द तो ये वी रितना तो छे एक आया अज स्पेशल क कर दो